गुड मॉर्निंग, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से शिवप्रिया झा सर के साथ यूपीएससी अड्डा चैनल पर। तो आइए जरा पढ़ा जाए आज के सेशन को, जाना जाए कि क्या-क्या है सर आज के ऑब्जेक्टिव सेशन में। तो आगे बढ़ते हैं। एक बार बस आगे बढ़ने से पहले बच्चों लाइक शेयर और यदि आप नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब करना ना भूलना मेरे भाई। विजया जी, अनन्या जी, ओके, नदीम, ठीक है, अंशु जी, डीजे, ओके, स्मिता चावरा जी, ठीक है, चांदनी जी, नितिन गुप्ता जी, सभी को गुड मॉर्निंग मेरे भाई। और सुनिए, आगे बढ़ने से पहले आप सभी बच्चों को बता दें कि आप सब जानते हैं सर कि यूपीपीसीएस का आपकी नोटिफिकेशन बस मतलब कुछ ही वक्त है फॉर्म भरने का शेष, इसको जरूर भरिए यदि नहीं भरे हैं तो, है ना। और इसके साथ साथ बच्चों जिन्होंने भर दिया है उन सब के लिए बच्चों बताएं कि आपका टारगेट ओरिएंटेड भाई 12 जून टारगेट आप लोगों को रखना है। उसके लिए बच्चों आप सभी को बता दें यूपीपीसीएस का महापैक आप सबके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है मेरे भाई। इसके कई सारे फीचर्स हैं। आप देखिए संकल्प जो अभी आ रहा है आपका बैच संकल्प यूपीपीसीएस का प्री और मेंस को लेकर वो है, और हाल फिलहाल में जो प्री को प्रीलिम को टारगेट करता हुआ यूपीपीसीएस का है वो है। इसके साथ साथ UPPCS prelim paper one, paper two, CSAT वाला पार्ट भी, मतलब समझ रहे हैं आपकी सीसेट बैच, यूपीपीसीएस, आरओ आरओ सभी चीजें हैं सर यूपीपीसीएस के महापैक में। और कोड ये 1999 नहीं है सर, कोड Y260 का यूज करने से ऐप के थ्रू अराउंड 1800 के अराउंड का ये आपको अवेलेबल होगा बच्चों। तो बढ़ते हैं आगे और आगे बढ़कर लाइक शेयर के साथ, और पिन चैट में आपका ये दिया हुआ है कि आप डायरेक्ट उस पर पहुंच सकते हैं। चलिए अगले पॉइंट पर आइए सर। क्वेश्चन है the title father of history was rightly belong to. Father of history sir किसको कहा जाता है? सभी लोग बताएंगे। 30 लोग लाइव है मेरे भाई, लाइक शेयर के साथ आगे बढ़िए और आंसर करिए बच्चों। यस, आईएएस लवर निशांत भैया गुड मॉर्निंग भाई, विपुल साहब ओके गुड मॉर्निंग, उठाओ उसको, अनुभूति गुड मॉर्निंग। चलिए बताइए। बिल्कुल बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है सर, ठीक है ओके। सभी बच्चों को ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए कहाँ है सर? ऑप्शन नंबर ए यहाँ है सर, है ना, है ना, हेरोडोटस। आप बता सकते हैं इनकी बुक का नाम बच्चे, इनकी एक बुक थी, क्या आप इनकी बुक का नाम बता सकते हैं? यदि बता दें तो बहुत बढ़िया है, नहीं तो आगे बढ़ते ना, ठीक है। चलिए, who of the following was writer of Mudra Rakshas? Sir Mudra Rakshas के राइटर कौन? Nisha Chaudhary good morning, Anukriti Mishra ji बहुत बढ़िया बच्चे गुड। चलिए देखिए सर, आप लोग लगातार जुड़े रहिए, अच्छे से करते रहिए मेहनत, आप सबके लिए हम हमें हमेशा के लिए उपस्थित हैं, एनी टाइम बोलते हैं ना 247 24/7 है ना। पढ़िए आगे और बढ़िए और आंसर करिए। चलिए गुड मॉर्निंग रूबिया सुल्ताना जी, ये हमारे एक बच्चे ने आ, ओके ठीक है, हिस्टोरिका, यस अंशु गुड, बुक का नाम था सर हिस्टोरिका, बिल्कुल पिछले अभी जो पूछा था। आइए अब अगले पॉइंट पर ध्यान रखिएगा कि इस क्वेश्चन का क्या आंसर है सर। तो इस क्वेश्चन का आंसर यदि हम लोग देखें, मुद्रा राक्षस आप सब जानते हैं Visakh Dutt, Visakh Dutt is the correct answer बच्चों, ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई, अगले पार्ट पर पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है sir, which of the following classical work of literature were written during the Gupta era? Amarkosh, Kamasutra, Meghdoot या फिर आपका मुद्रा राक्षस। बताइएगा क्या होना चाहिए करेक्ट आंसर। ठीक है, हाँ विपुल वो हमें लग रहा है भाई, <laughs> वो हमें लग रहा है, डोंट वरी, आंसर करो जल्दी जल्दी से बस। अरे निशा क्या हो गया तुम्हारी आंख को, हैं? चलो चलो जल्दी जल्दी बताओ। और सभी लोग मेरे भाई 41 लोग लाइव हैं बच्चों, लाइक शेयर के साथ यार आंसर करिएगा आप सभी लोग। यस चलिए भाई, सिंचैन ओके, रूबिया जी ठीक है। तो देखिए सर करेक्ट आंसर क्या है, अमरकोश, कामसूत्र, मेघदूत और मुद्रा राक्षस, ये सब के सब उसी वक्त पर लिखे गए हैं, है ना। तो कनुप्रिया एंड ऑल सभी लोग well and good. So correct answer क्या है सर, 1 2 3 4 ऑल, सभी के सभी उसी वक्त पर लिखे गए हैं बच्चों, है ना। चलिए बढ़िए अगले प्रश्न पर। अगला, अगला है दस कुमार चरित्रम वाज कंपोज्ड बाय, है ना। आपको बताना है दस कुमार चरित्रम के कंपोजर कौन थे सर? दांडिन, कालिदास, सूरदास, तुलसीदास। बताएं बच्चों फास्ट। अमन गुप्ता जी नमस्कार, गुड मॉर्निंग मेरे भाई। चलिए बताइए जल्दी जल्दी से आंसर को करते रहिए बच्चों। हम्म चलिए 46 तक गाड़ी पहुंची है, थोड़ा सा और लाइक शेयर के साथ आगे बढ़ेंगे बच्चे। चलिए ठीक है, ठीक है, Dandi Dandin Dandin Dandin, yes option number B is correct answer, बिल्कुल सही मेरे भाई, बिल्कुल सही ऑप्शन बी जिनका भी है, यानी Dandin is the correct answer. Which of the following drama was not written by Kalidas? Kalidas के द्वारा कौन सा ड्रामा नहीं लिखा गया है सर? कालिदास के द्वारा कौन सा ड्रामा नहीं लिखा गया है, जल्दी से बताएंगे बच्चे। यस फास्ट फास्ट। हम्म चलिए सर देखा जाए कि क्या होना चाहिए करेक्ट आंसर आप सबका। गुड़िया जी ओके, दुर्गेश चौरसिया जी। चलिए बच्चों 48 लोग लाइव है मेरे भाई, लाइक शेयर के साथ आगे बढ़िए। Nisha, Swarnima, Kanupriya okay, Anjal Singh ji good morning. चलिए बच्चों आंसर पर बढ़ा जाए और जाना जाए कि सर क्या होना चाहिए आंसर। तो करेक्ट आंसर क्या है सर इसका? ऑप्शन डी, ऑप्शन डी सभी लोग लगा रहे हैं, बिल्कुल निशा चौधरी वेल डन। ध्यान रखिएगा है ना, जानकी हरनामा ये इनका नहीं है, बाकी तो सभी चीजें आप सब जानते हैं कि अभिज्ञान शाकुंतलम, कुमार संभवम एंड ऑल, ये सब इन्हीं का है। भैया मुझे यहां दिख रहा है यार 48 लोग लाइव हैं और लाइक सिर्फ 32 है बच्चों, थोड़ा सा लाइक वाइक बढ़ाओ। और एक पॉइंट ये बताओ कि इनके जानकी हरनामा के राइटर कौन, यदि आप बता दें तो भी बहुत बढ़िया भाई, है ना। यस, चलिए अगले क्वेश्चन पर बच्चे। अगला है, अगला इक्यावन लोग हुए भैया, धन्यवाद यार। लाइक शेयर जरूर कर डालो, इक्यावन के इक्यावन लोग लाइक शेयर करोगे तो ये समझ लो कि सर की पहुंच और बढ़ जाएगी। थोड़ा लाइक वाइक शेयर वेयर करो भाई। पाणिनि है ना, वात्सायना, चाणक्य, कल्हण, आपके इधर बुक का नाम है कामसूत्र, राजतरंगिणी, ठीक है ओके, अष्टाध्यायी और अर्थशास्त्र। बच्चों बताएं क्या होना चाहिए आंसर। चलिए Anu C H M C M H साहब भैया गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग। चलिए भाई आंसर वांसर करिए। ओके आशा जी ठीक है, ओके गुड़िया, निशा, सिद्धार्थ कुमार ओके, अनुकृति मिश्रा जी ठीक है। तो आइए बच्चों आंसर पर जाना जाए। ध्यान रखिए पाणिनि, पाणिनि यदि देखें तो अष्टाध्यायी से जुड़े हैं ना, सो ए का थर्ड, ए का थर्ड सर कहां आ रहा है? ए का थर्ड तनुश्री जी बिल्कुल सही, और सभी लोग ऑप्शन ए, ए का थर्ड आ रहा है सर तीसरे पर, बाकी आप आगे देख लें तो याद रखिएगा वात्सायना का आपका कामसूत्र, चाणक्य का आप सब जानते हैं बच्चों, आपको कई बार पढ़ाया गया है चाणक्य का अर्थशास्त्र है ना, और साथ साथ आपका कल्हण का राजतरंगिणी। आप जानते हैं राजतरंगिणी में बताया गया था बच्चों क्या, अशोका के बारे में बताया गया कि अशोका जो है शिव धर्म का फॉलो करने वाला है, that was in that book Kalhana की राजतरंगिणी। वैसे आप सब जानते हैं बुद्धिज्म को फॉलो किया था, बट कल्हण ने बताया कि वो शिविज्म को फॉलो करता था। अगला, Who drew Mahatma Gandhi's attention toward the exploitation of the peasant by European indigo planter? First speed से बताएंगे बच्चों, लाइक शेयर के साथ यार। हासिम चौधरी भैया नमस्कार, क्या हाल चाल है? जल्दी जल्दी से आंसर बताओ, बोलिए। यस ओके, बहुत बढ़िया विजया जी, अनुभूति, ओके चलिए भाई ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? बिल्कुल सही बी बी जिन बच्चों का आ रहा है राजकुमार शुक्ला, आप सबको ध्यान रखना है। वैसे आप सब जानते हैं बच्चे, चंपारण सत्याग्रह किया गया था 1917 में, बट 1916 में सबसे पहले बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के दौरान, ठीक है, और उसके बाद फिर आपका लखनऊ सेशन जो 1916 में रहा, उन दोनों जगह पर खासकर 1916 लखनऊ सेशन वाले में राजकुमार शुक्ला जी जो हैं उन्होंने बहुत अच्छे से गांधी जी को समझाया कि सर क्यों जरूरी है आपका आना। खैर ध्यान रखिएगा, और 1917 में फिर गए थे, है ना। हु इनवाइटेड, ये वही सेम क्वेश्चन, एक ही क्वेश्चन अलग-अलग एंगल से बनाकर डाला गया, तो जल्दी से बस फर्स्ट आंसर कर दो, इसको समझने की भी जरूरत नहीं क्योंकि आप सब इजीली आंसर कर सकते हैं। 56 लोग लाइव हुए हैं मेरे बच्चों, मेरे भाइयों, थोड़ा लाइक वाइक शेयर वेयर बढ़ाओ यार। चलिए बहुत बढ़िया, लखनऊ अधिवेशन में यस अनुज साहब बिल्कुल सही। निशा चौधरी, श्री कृष्णा लखनऊ से हैं ये, बहुत बढ़िया भैया, नवाबों के शहर से हैं आप श्री कृष्ण जी। ओके ठीक है, सो क्या होना चाहिए आप सब जानते हैं सर राजकुमार शुक्ला, इस पर डिस्कस इतना। आगे बढ़ने से पहले बच्चों बता दें यार कि बाहुबली का आपका जो करंट अफेयर है एग्जाम स्पेसिफिक आप लोगों का टारगेट करके चलाया जा रहा है, इसको आप वाई टू सिक्सटी कोड से ज्वाइन कर सकते हैं, सिर्फ एग्जाम फोकस्ड चीजें इसमें डिस्कस रहेंगी, है ना। अगले पार्ट पर those who join Mahatma Gandhi during the Champaran Satyagraha include, Champaran Satyagraha के दौरान जो महात्मा गांधी है ना, महात्मा गांधी के साथ थे वो कौन कौन से थे, जल्दी जल्दी बताएंगे बच्चों। कॉमर्स ग्रुप यानी श्वेता जी, बिल्कुल बहुत बढ़िया श्वेता जी, वेल डन, पिछले का आंसर सही है, अब इसका बताइए जल्दी जल्दी से। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, आ, जिनका भी ऑप्शन आ रहा है सी सी सी, एक लाइन से C C C, yes yes yes, बिल्कुल नितिन और सभी लोग डीजे, ओके। तो राजेंद्र प्रसाद एंड अनुग्रह नारायण सिंह, ना, Rajendra Prasad and Anugrah Narayan Singh is the correct answer बच्चों, ध्यान रखिएगा। अनुग्रह नारायण सिंह के ऊपर तो वहां पर रोड भी है और जगह भी काफी सारे इनके ऊपर फेमस है, बाकी राजेंद्र प्रसाद आप जानते ही हैं। Which one of the following had taken burning of foreign cloth as an ancient waste during the non cooperative movement? भैया किसने कहा कि कपड़ों को जलाना सिर्फ एक बर्बादी है, ऐसा किसने कहा था? फर्स्ट बताएंगे। और कई आप लोग जब देखेंगे ना तो आप लोगों को लगेगा कि कई सारे क्वेश्चन ऑलरेडी हम लोग करते जा रहे हैं ना। शिल्पी सिंह जी गुड मॉर्निंग। चलिए बच्चे जल्दी जल्दी से लाइक शेयर के साथ साथ आंसर करते रहिए। यस रविन्द्रनाथ टैगोर, रविन्द्रनाथ टैगोर बिल्कुल सही, डीजे निशा ओके, और सभी सभी बच्चे गुड। रविंद्र रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा था, उनका मानना था कि ये सब करने से कोई मतलब यूज नहीं है, ठीक है, ये ध्यान रखिए। Yes Tagore, Anukriti ji and all सभी लोग। Which of the following institution were, were founded during the non-cooperative movement? कौन सा नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट के दौरान सर आपका शुरू किया गया था? काशी विद्यापीठ, गुजरात विद्यापीठ, जामिया मिलिया या फिर आपका काशी हिंदू विश्वविद्यालय? बताइएगा बच्चों जल्दी जल्दी से। अट्ठावन लोग लाए हुए हैं। अनुज साहब कह रहे भैया यही तो है, यही तो है कि क्या होता है ना, जब आप रेगुलर क्वेश्चन करते रहते हैं ना अनुज, एक ही क्वेश्चन अलग अलग आपके एग्जाम में भी ये क्वेश्चन उठकर आ जाएगा और आपको लगेगा अरे यार ये तो आ, सर उधर करवाए थे, है ना। तो बस करते रहिए प्रैक्टिस। और उनसठ लोग लाइव और लाइक सिर्फ बच्चे अभी सिर्फ 46 हमें दिख रहा है, लाइक वाइक बढ़ाओ यार। चलिए अनुज सीएचएम साहब ओके, बहुत बढ़िया, निशा चौधरी वेल डन, सभी लोग जरा देखा जाए सर कि क्या आप सब जानते हैं काशी हिंदू विश्व जो आपका विश्वविद्यालय यानी काशी हिंदू विश्वविद्यालय की जो स्थापना किया गया था वो 1916 में था बच्चों, है ना। So this was not the correct answer as it was in 1916। इसके सिवाय और सभी आप देख सकते हैं काशी विद्यापीठ बिल्कुल, गुजरात विद्यापीठ और जामिया मिलिया, यानी option number C is correct answer, one two three, है ना। यस, चलिए बच्चों अगले पार्ट पर बढ़ा जाए। अगला, which of the following pair is not correctly match, इनमें से कौन सा करेक्ट मैच नहीं है सर, आपको बताना है, जल्दी जल्दी से बताएंगे। देखा जाए कि सर आप सबके आंसर क्या क्या हो रहे हैं। हम्म, अनन्या गर्ग ओके ठीक है, निशा मदन मोहन मालवीय 1916 में था पिछले में, ठीक है, 1919 नहीं, गड़बड़ कर रहे हो तुम, बोलो बताओ सभी लोग। Anubhuti, Megha well done good, Megha बहुत बढ़िया, और सागर साहब बहुत बढ़िया गुड, और Tanushree yes well done. So correct answer क्या है? गुड़िया जी सोच में पड़ गए, आंसर पर आ जाओ बच्चे। करेक्ट आंसर है अदीना मस्जिद मांडो, ठीक है, ये आपका करेक्ट मैच नहीं है, बाकी सारे सही हैं, ठीक है। आ जाओ अगले पार्ट पर। Which of the following ruler got the uh, Jantar Mahal of the Mandu constructed? बताइएगा बच्चों, जो जंतर महल है मांडू का वो किसके द्वारा कंस्ट्रक्ट किया गया था? महमूद शाह खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, भोज फार्मा, या फिर आपका बताए कौन था सर? जल्दी जल्दी से।
अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं अनुज साहब। बासठ लोग लाइव है भैया, आगे बढ़ो यार और आंसर को करो, लाइक शेयर करते रहो बच्चों। चलिए चलिए ठीक है। मोहित कुमार जी गुड मॉर्निंग भैया, गुड मॉर्निंग। चलिए आंसर करिए बच्चे सभी लोग। बिल्कुल बिल्कुल, आप सभी बच्चों को बता दें, आप सभी बच्चों को बता दें कि सर ये क्वेश्चन ही गलत है। काहे सर क्यों ऐसा बोल दिए? तो ध्यान रखिए ये एमपीपीसीएस का क्वेश्चन है, कब? 2018 का है ना। अब सुनो, मध्य प्रदेश पीसीएस का क्वेश्चन 2018 का। अब सुनिए अब क्या गलत है सर। जंतर महल नहीं है, जंतर महल नहीं है बच्चों, आप सबको पढ़ाया गया है जब इतिहास हमने थ्योरी आपको पढ़ाया, कई बार बोला होगा जहाज महल है, जहाज महल है ना, जहाज महल, ध्यान होगा ना, जहाज महल बनाया गया है बच्चों मांडू में, और वो बनाया बच्चे किसने? तो गयासुद्दीन खिलजी ने। यानी ये क्वेश्चन गलत था, बाद में आयोग ने इसको हटा लिया, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन पर आइए। Who launch the first home rule league movement? किसके द्वारा बच्चे पहला होम रूल लीग मूवमेंट को स्टार्ट किया गया? भैया छियासठ लोग लाइव है बच्चों, लाइक शेयर के साथ आगे बढ़िएगा और आंसर करिएगा जल्दी जल्दी से बच्चों। यस, हम्म, अनुज साहब कहे सर ऐसा क्वेश्चन क्यों वो लोग देते हैं सर आयोग वाले। बच्चे कभी कभी देखिए माइंड है ना, गलतियां तो होती रहती है, जो सेट करने वाला क्वेश्चन जरूरी थोड़ी है हर टाइम पर एक ही जैसा माइंड रहे, ये हर एक से हो सकता है, ठीक है, किसी से, आपसे, हमसे, किसी से भी, इस पर मत जाया करें। कभी कभी गलतियां, और मानव गलतियों का पुलिंदा है, खैर क्या बताएं, ज्यादा नहीं बोल सकते। आइए जरा अगले पार्ट पर। Yes, Annie Besant, Annie Besant, Annie Besant, बिल्कुल सही, जिनका भी एनी बेसेंट है सर बिल्कुल सही है, ध्यान रखिएगा एनी बेसेंट। यस ओके, अगले पार्ट पर। Two home rule league are started in 1915-16 under the leadership of, किसने किसने होम रूल लीग की स्टार्ट किया बच्चों, जल्दी जल्दी से बताइएगा। यस, अड़सठ लोग लाइव है बच्चों, लाइक शेयर के साथ यार आगे आंसर करेंगे। यस यस यस, अनुज साहब इरिस वुमेन थी एनी बेसेंट, बहुत बढ़िया बच्चे, गुड गुड, एकदम रॉक स्टार हो यार तुम। आंसर करो बस अगला फटाफट से, सभी लोग, सभी लोग हमारे रॉक स्टार है भाई। चले नदीम साहब ओके, निशा ठीक है, सिद्धार्थ, अनन्या, विजय लक्ष्मी जी, ऋषभ ठीक है, अखिल जी गुड गुड। तो सर ए ए ए आर है, बिल्कुल सही, ध्यान रखिए तिलक और एनी बेसेंट के द्वारा किया गया। तब यहां कॉन्सेप्ट को सुनना बच्चे, सबसे पहले ना अप्रैल में इसके लिए रूल तैयार किया था अपने BGT Bal Gangadhar Tilak. Okay, rule, but organisation पहले बनाने वाली एनी बेसेंट थी अप्रैल में, देन सितंबर में आपके बीजीटी। तो रूल बनाने वाला, सेट ऑफ रूल तैयार करने वाला पहला बीजीटी ही थे अपने, ठीक है। खैर option number A is the correct answer. अगला, Annie Besant is mostly associated with, Annie Besant किस चीज से ज्यादातर जुड़ी हुई थी sir? Civil disobedience, home rule, बताओ यार जल्दी जल्दी से। बहुत बढ़िया अनुज, गुड गुड। रॉयल राजपूत साहब नमस्कार भाई, चलिए आंसर करिए बच्चे। Good good good, B B B R है सभी का बी। होम रूल लीग से बिल्कुल आप सब जानते हैं इस फीमेल थी जिन्होंने आपका ठीक पहले वो आई थी आरडीआर कौन सा मद्रास में, और धीरे धीरे इंडियन नेशनल मूवमेंट की तरफ बहुत ज्यादा अग्रसर हुई। Who of the following did not contribute to the home rule league? किसने होम रूल लीग में कंट्रीब्यूट नहीं किया था बच्चों? Bal Gangadhar Tilak, Annie Besant, Subramaniam Iyer, T S Olcott, बताएं। यस सर, सौरभ शर्मा जी कहे सर आज हमारे सारे क्वेश्चन सही हो रहे हैं सर। होना ही चाहिए था ना भाई सौरभ, एग्जाम पास है यार, मेहनत तो करना है। And this is the practice set, ये प्रैक्टिस सेट ही है क्योंकि यही रिपीट होना है, ऐसे ही क्वेश्चन, यही तो नहीं। हम्म बिल्कुल बिल्कुल सही अनुभूति एंड ऑल सभी लोग ध्यान रखिए, T S Olcott is correct answer बच्चों। क्यों सर, क्यों इसका आंसर टी एस ऑलकॉट है? क्योंकि आप सब जानते हैं कि ये जो है, ठीक है, ये एक सोसाइटी चलाती थी, आप जानते हैं थियोसॉफिकल सोसाइटी, जो कि कहां पर फाउंड किया गया था बता दोगे क्या, कहां पर बनाया गया था इसको? यस कॉमर्स ग्रुप, बिल्कुल। अगले पार्ट पर आइए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है सर? अगला क्वेश्चन है, in which uh, conference could the home rule home rule supported demonstrated their political power successfully? बताएंगे बच्चों जल्दी जल्दी से। अच्छा अंजल सिंह गुड। और भैया सड़सठ अड़सठ लोग लाइव हैं यार, थोड़ा सा एक बार लाइक वाइक शेयर वेयर कर डालो बच्चों, है ना। चलिए ओके मनीषा जी ठीक है, रूबिया सुल्ताना जी, स्वर्णिमा रॉयल राजपूत साहब, ओके नदीम साहब, DJ Ananya, okay. So correct answer क्या है सर? ऑप्शन नंबर ए सभी का आ रहा है। बिल्कुल ध्यान रखिएगा, जो होम रूल सपोर्टर है उनका सबसे बड़ा जो आप देखेंगे पावर सक्सेसफुल उनका जो रहा था वो रहा था लखनऊ कॉन्फ्रेंस में 1916 वाले में। और 1916 और भी कई मायनों से आप जानते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पहली बार कांग्रेस पार्टी ने बच्चों, पहली बार कांग्रेस पार्टी ने आपका जो है ना ये कौन, मुस्लिम लीग को एक एक वैलिड पार्टी माना था, जबकि मुस्लिम लीग बन गया था 1906 से, बट पहली बार एक वैलिड पार्टी माना था 1916 में। यह भी इंपॉर्टेंट है, जिसको हम लोग लखनऊ पैक्ट। आगे भाई आपको अभी अभी बताया बच्चे कि क्या है, यूपीपीसीएस का महापैक है, जिसमें आपका संकल्प, मिशन यूपीपीसीएस और ये सभी के सभी बैचेस आपको मिल रहे हैं सर। यूपीपीसीएस के लिए आप कोड Y260 का यूज करेंगे और इससे बच्चे आपको वन एट डबल जीरो का अराउंड में ऐप के थ्रू ये अवेलेबल हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते बच्चे, आगे नेक्स्ट क्या है, who among the following was not associated with Kakori incident. Kakori incident से कौन जुड़ा हुआ नहीं है सर, है ना। ओके, राम प्रसाद बिस्मिल, सूर्य सेन, राजेंद्र राजेंद्र लाहिरी या फिर आपका असफल्ला, बताएं। हम्म good good, Yash Singh ji, Kanu, Akhil, Jayanti, okay, yoga with Tanushree ji, good, okay. तो सभी लोगों का आंसर आ रहा है बिल्कुल सही, बिल्कुल सही और बिल्कुल भाई। तो ध्यान रखिएगा करेक्ट आंसर क्या है, आ, यस यस यस, और लाइक शेयर के साथ आगे बढ़ेंगे बच्चों। हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो करेक्ट आंसर क्या है सर, सूर्य सेन, सूर्य सेन, ध्यान रखिएगा Surya Sen is correct answer. ठीक है, अच्छा ये बता सकते हैं अभी कल या परसों इनके इनके बारे में एक और क्वेश्चन आपसे पूछा गया था बच्चों, जहां पर हमने जाना था कि इनको किस केस में, मतलब किस केस के लिए इनको बनाया गया था, मतलब जो इनको फंसाया गया था वो किस केस में, बताओ जल्दी कमेंट सेक्शन में। कल ही किए हम लोग ये question. Who among the following was government advocate for Kakori conspiracy case? Kakori conspiracy case में गवर्नर, मतलब आप समझिए गवर्नमेंट के एडवोकेट कौन थे बच्चों, यह आपको बताना है। हम्म चलिए बताएं। अनुभूति, कोई बात नहीं, बता रहे हैं अभी, सुनो। बिल्कुल अनन्या, सत्तर लोग लाए हुए हैं बच्चों, इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी जल्दी से बताएंगे मेरे भाई। इकहत्तर तक गाड़ी पहुंची है, ध्यान रखिए बच्चों क्या होना चाहिए करेक्ट आंसर। किसी का आ रहा है क्या? ऋषभ, ओके, सौरभ, गुड़िया, ठीक है, अनुकृति जी, अनुकृति बिल्कुल वेल डन गुड, ठीक है, यस यस डीजे बिल्कुल सही। और ये निशा कहाँ खो गई? <laughs> चलिए अपना विपुल पूछ रहा है। Jagat Narayan, Jagat Narayan Mulla is the correct answer. बच्चों ध्यान रखिएगा, भारत सरकार के द्वारा इनको अपॉइंट किया गया था उस टाइम पर, उस टाइम पर जो सरकार थी उन्होंने इनको अपॉइंट किया था। सो ऑप्शन नंबर बी आपको फैक्चुअल है, जिसको आपको नाम याद रखना है। अगले पर आइए। Hindustan Socialist Republican Association formed by, Hindustan Socialist Republican Association बच्चे किसके द्वारा बनाया गया था, है ना? सुभाष चंद्र बोस, रास बिहारी बोस, चंद्रशेखर आजाद या फिर आपका सरदार भगत सिंह जी, बताएं। HSRA. Hmm, okay Pratibha ji good morning, DJ okay, Manoj Kumar ठीक है, मनीषा जी, सांभवी ठीक है, नदीम ठीक है। चलिए आंसर पर बढ़ते हैं। कोई बात नहीं प्रतिभा जी आंसर करिए, ठीक है, स्मिता जी, स्वर्णिमा, अनुकृति जी, ओके। तो देख लेते हैं सर कि क्या होना चाहिए आंसर अब ना। ध्यान रखिए आप सभी बच्चों को, कुछ लोग जो ऑप्शन डी लगा रहे बच्चों गलत है, है ना। ध्यान रखिए चंद्रशेखर आजाद, आप सबको बताया गया है बच्चों, आप सबको बताया गया, ध्यान होगा कि सबसे पहले सर एचआरए था, एचआरए 1924 में था, ठीक है, जिसके बारे में आप सब जानते हैं कि सचिंद्रनाथ सन्याल एचआरए, फिर एचआरए से चेंज कर दिया बच्चों एचएसआरए, है ना, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन 1928 में, क्रांतिकारी संगठन। और ये एचएसआरए जो है इसको बनाने वाले आपको बता रखा है कि सर चंद्रशेखर आजाद, है ना। तो option number C is the correct answer. अगले पर आइए। Who among the following threw a bomb in the Central Legislative Assembly on 8th April to make the deep British government here? बताइएगा बच्चों, 70 लोग लाइव हैं, लाइक शेयर के साथ आगे बढ़िए जल्दी जल्दी से। बिल्कुल बिल्कुल, एचआरए से नाम बदलकर अनु साहब एचएसआरए, ठीक है। 72 लोग लाइव है बच्चों, लाइक शेयर के साथ आगे बढ़ेंगे यार और आंसर करते रहेंगे। चलिए सर, बिल्कुल रॉयल राजपूत भैया एकदम गुड यार, गजब, बहुत बढ़िया। चलिए ओके, रूबिया जी, कनु ठीक है, अनुभूति बहुत बढ़िया, अंजलि जी ठीक है, ओके मिस्टर रॉय ठीक। तो आंसर क्या होना चाहिए सर? आंसर पर बढ़ते हैं और आंसर को जानने की कोशिश करते हैं सर। देखिए आप सबको ध्यान रखना है कि ये जो केस किया था भगत सिंह जी, है ना, और साथ साथ बटुकेश्वर दत्त, यानी पहला और चौथा इज द करेक्ट आंसर, यानी ऑप्शन नंबर डी बच्चे आपका करेक्ट है। चलिए अगले पार्ट पर। The main outcome of 1921-22 non cooperative movement was, 1921-22 का नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट का बच्चे मेन है ना, आपको बताना है कि आउटकम क्या था, जल्दी जल्दी से बताएंगे। यस गुड, रॉयल राजपूत, विपुल जी, ठीक है, बताओ बताओ जल्दी जल्दी से। जूही अग्रवाल, ओके, मोहम्मद तनवीर आलम साहब, ठीक है, मनीषा जी, ओके, अनन्या, रूबिया, सुल्ताना जी, बिल्कुल हिंदू मुस्लिम की यूनिटी का इनका कॉन्सेप्ट था। स्वर्ण वर्षा, वेल डन गुड। तो बच्चे क्या था, Hindu Muslim unity, Hindu Muslim unity का इनका कॉन्सेप्ट था और ये कॉन्सेप्ट अपने गांधी जी का, ठीक है। तो option number A is correct answer. चलिए अगले पार्ट पर, Who among the following established anti non cooperation movement assembly? आपको बताना है anti non cooperative movement assembly sir किसने बनाया था, जल्दी से बताइएगा। नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट तो आप जानते हो, उसके खिलाफत करने वाला किसने बनाया था बच्चों, जल्दी से बताइएगा, है ना। जमुना दास, जयराम दास, दौलत राम या फिर आपका मणिकाल वर्मा, बच्चे बताएँ। हम्म, मनीषा जी का आंसर आया है, जूही, अनुभूति, नदीम। चलिए सुनिए, करेक्ट आंसर क्या है बच्चे, ये सुनो, ये आईएएस प्रीलिम, आईएएस प्रीलिम 2014 का क्वेश्चन है, ओके, और ये क्वेश्चन का आंसर है स्टार मार्क। मतलब क्यों है स्टार मार्क का मतलब क्या है सर, स्टार मार्क का मतलब क्या है ये सुनिए। यहां पर जो आंसर है, ठीक है, ये जो ठाकुर दास दिया है ऑप्शन में, वो पूरा नाम था बच्चे पुरुषोत्तम ठाकुर दास। क्या नाम था बच्चे? पुरुषोत्तम ठाकुर दास, ठीक है। तो इस बेसिस पर यह क्वेश्चन का आंसर आप इसको छोड़ेंगे, अदरवाइज, अदरवाइज पुरुषोत्तम ठाकुर दास एक है, दूसरा आपका याद रखना है जमुना दास। तो लेकिन क्वेश्चन में ये पूरा लिखा हुआ आया था, समझ रहे हो ना, तो इसलिए आपको ध्यान रखना है ये क्वेश्चन आपका गलत है। Which of the following pair is not correctly match, इनमें से सर कौन सा करेक्ट मैच नहीं है बताइएगा फास्ट फास्ट स्पीड से। 1885 foundation of Indian National Congress, 1905 partition of Bengal, 1909 Morley Minto reform या फिर 1930 नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट। बच्चों फास्ट फास्ट लाइक शेयर के साथ आगे बढ़ेंगे, ठीक है। हाँ यस रूबिया जी, चलिए भाई ओके ठीक है। निशा, स्वर्णिमा, मनीषा, नदीम, बिंदु जी, ठीक है, निशा चौधरी, ठीक है, स्वर्ण वर्षा, ओके। तो आंसर पर बढ़ा जाए सर और आंसर को देखा जाए कि क्या होना चाहिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। बिल्कुल सही, टाइमर अप हो चुका है। तो आप सब जानते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस को सर ए ओ ह्यूम के द्वारा, ए ओ ह्यूम के द्वारा ये बनाया गया था भाई, तो इसमें तो कोई टेंशन ही नहीं। और याद रखिए आप सब बच्चों को बताना है ए ओ ह्यूम के द्वारा जो ये बनाया गया था इंडियन नेशनल कांग्रेस, कल भी इस पे एक क्वेश्चन था, इसका पहले नाम क्या था, अर्लियर नेम क्या था, इंडियन नेशनल कांग्रेस का शुरुआती दौर में क्या नाम था बच्चों, बाद में इंडियन नेशनल कांग्रेस रखा था, ठीक है। खैर पार्टीशन ऑफ बंगाल आप सब जानते हैं सर 19 जुलाई को अनाउंस किया था, 19 जुलाई 1905 को अनाउंस किया था, है ना, और फिर फाइनली 16 अक्टूबर 1905 को कर दिया डिवीजन, ठीक है, जिसके खिलाफ फिर स्वदेशी आंदोलन वाला पार्ट। मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म आप सब जानते हैं कि सर हिंदू मुस्लिम की एकता को तोड़ने के लिए डिवाइड एंड रूल वाला सेकंड आपका वायसराय जो था वो कौन था आपका, वो था मिंटो, जिसने मुस्लिम लीग बनवाया और उसके साथ साथ ही हिंदू मुस्लिम को और तोड़ने के लिए मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म लाया, सेपरेट इलेक्टोरेट जो करवाया, है ना। खैर नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट बच्चे आप सब जान रहे हैं, नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट भैया 1930 में कहां शुरू हुआ, ये 1920 में शुरू हुआ था। आप सब बच्चों को बताया था 1 अगस्त 1920, ध्यान होगा ना, 1 अगस्त 1920। और जिस दिन ये शुरू हुआ बच्चों, जिस दिन ये शुरू हुआ नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट, उसी दिन बीजीटी की डेथ हो जाती है, बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु हो जाती है। तो भैया करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, है ना, क्योंकि यहां पूछा है not correctly match. अगले पर आओ, the person not connected with Champaran movement, कौन सा कैरेक्टर, कौन से पर्सन चंपारण मूवमेंट से जुड़े हुए नहीं है, बताएं फास्ट फास्ट। नहीं Manoj Kumar ji, Indian National Union था उसका नाम कांग्रेस का पहले, ठीक है, इंडियन एसोसिएशन वो उसका प्रिकर्सर था बच्चे, ठीक ना, इंडियन नेशनल यूनियन एग्जैक्टली था कांग्रेस पार्टी का नाम, बाद में दादा भाई नौरोजी के द्वारा कहने पर उसका नाम इंडियन नेशनल यूनियन से चेंज करके इंडियन नेशनल कांग्रेस किया था। होप सो आप समझ गए होंगे। चलिए बहुत बढ़िया भाई, ठीक है, नितिन गुप्ता जी ओके, अंजल जी ठीक है, अनु साहब, अनुकृति ठीक है। तो आंसर पर बढ़ते हैं सर, आंसर को देख लेते हैं कि क्या है sir. The person not connected with Champaran, भैया बिल्कुल सही है जयप्रकाश नारायण, क्योंकि सर राजेंद्र प्रसाद का भी नाम आपको बताया था, ठीक है, इसके साथ साथ अनुग्रह नारायण के भी नाम को आपको बताया, ध्यान रखिए जेबी कृपलानी ये भी थे, बट बच्चे जयप्रकाश नारायण उस टाइम पर बच्चे थे, समझ रहे हो ना, मतलब बच्चे का मतलब है उस लेवल पर नहीं थे जिस लेवल पर आंदोलन चल रहा था, ठीक। तो आपको ध्यान रखना है कि करेक्ट आंसर, हम्म, करेक्ट आंसर क्या है sir, option number D is correct answer. चलिए अगले पर, after returning from South Africa Gandhi ji launched his first successful satyagraha in, पहला सक्सेसफुल सत्याग्रह बच्चे कहां पर लॉन्च किया था? 75 लोग लाइव है, जनरल की भैया का हाल चाल है, बढ़ाओ यार लाइक वाइक शेयर वेयर बढ़ाओ जल्दी जल्दी से मेरे भाई, आंसर वांसर करो। चलिए हम्म, अरे जनरल की कहे गोल, क्या बोले भैया गोलगप्पे, बताओ बताओ।
अच्छा चलिए बढ़िए, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही जनरल की, yes good Sharma ji, okay Akhil साहब, नितिन गुप्ता, ओके। देखा जाए सर आंसर क्या होना चाहिए? After returning from South Africa Gandhi ji launched his first successful satyagraha. आप सब जानते हैं सर चंपारण में कब किया था? 1917 में। इसकी नींव डाली गई थी 1916 में, उसकी नींव डाली थी इंडिगो प्लांटेशन करवा कर अंग्रेजों ने, है ना। और उसकी नींव क्या था? इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, जो कि, अ, जिसका कॉन्सेप्ट इन इंग्लैंड में नहीं था, जर्मनी में आ चुका था। वो नील की खेती पर पोर्स डाला और उसके बाद अंग्रेजों ने अपने चंपारण में तिनकठिया सिस्टम शुरू करवाया। At which of the following place did Mahatma Gandhi first started his satyagraha in India? Bharat में सत्याग्रह कहां पर स्टार्ट किया भैया? एक ही जैसा question, fast fast, Ahmedabad, Bardoli, Champaran, Kheda, जल्दी बता डालो। हम्म, यस रॉयल राजपूत भाई, गांधी जी को राजकुमार शुक्ला बनाए थे, गुड, यस ओके, बिल्कुल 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 सही। चलिए सर करेक्ट आंसर क्या है? चंपारण, इसमें इतना सोचना काहे को। अगले क्वेश्चन पर आ जाओ। Which among the following indicate land revenue? इनमें से कौन सा सर लैंड रेवेन्यू को बताता है? खरज, कॉम्स, उसर या फिर आपका मुक्ताई, बताएं। Yes royal Rajput, Harshita Singh ji, well done Harshita, Soni Verma ji, okay. और भाई मेरे थोड़ा सा यार लाइक वाइक शेयर वेयर करते रहो, आपका लाइक शेयर अपने सेशन और अधिवेशन दोनों को ही हिट बना देता है ना मेरे भाई। हाँ बढ़िया आंसर करिए। यस बिल्कुल सही निशा चौधरी, एक नंबर गलत आंसर है तुम्हारा। अच्छा ठीक है, वेल डन निशा, अरे हमें ठीक है गुड। तो ध्यान रखिए गुड गुड गुड, जिनका भी ऑप्शन डी आ रहा है इधर उधर कर रखा है ना, ध्यान रखिए करेक्ट आंसर क्या है बच्चे, ये आपको ध्यान रखना है कि खम्स लूट के लिए था ना। सो ध्यान रखिए लैंड रेवेन्यू से रिलेटेड 1 3 4, यानी option number D is correct answer बच्चों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ा जाए, अगले क्वेश्चन को जाना जाए सर। अगला, who was appointed as first Iqta by Mohammad Ghori? और जो लोग पिछले का आंसर सी बताए थे उनका एक नंबर गलत। चलिए आंसर पर आओ, इस क्वेश्चन का बताओ जल्दी जल्दी से बच्चों, और यार लाइक शेयर वेयर थोड़ा करते रहो भाई। हम्म <laughs> निशा कहे सर मौका देखते हैं बस बोलने के लिए। हम्म, चलो ठीक है, बिल्कुल सही, वेल डन सभी लोग, B B B B, good good good. ध्यान रखिएगा पहला जो इक्ता था सर मोहम्मद गौरी का, आप सब जानते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक। और आपको बता दें बच्चों, ये कुतुबुद्दीन ऐबक को आ, आप सभी जानते हैं, काफी सारे अलग-अलग नाम से जाना जाता है। जैसे आप जानते हैं हातिम ताई सेकंड हातिम, हातिम ताई सेकंड हातिम के नाम से भी इसको जानते हैं। और इसके साथ साथ इसको, इसको कहा जाता था बच्चे क्या, लाख बख्श, लाख बख्श इसको कहा जाता था। इसके साथ साथ इसको कहा जाता है बच्चे कुरान खुआ। क्या आप बता सकते हैं कुरान खुआ इसको क्यों कहा गया था, है ना, बहुत सिंपल सा है। और ध्यान रखिए इसकी जो डेथ हुई थी कुतुबुद्दीन ऐबक की 1210 में चौगान खेलते वक्त, पोलो का एक टाइप आपको ध्यान रखना है, चौगान खेलते वक्त इनकी डेथ हुई थी। एक दो पॉइंट और रिवाइज कर लो, ध्यान रखिएगा। अच्छा ये बताइए, इसने, इसने तुर्किश स्टाइल में पहला मस्जिद बनवाया था या पहला मन, आ, मस्जिद मंदिर कह रहे हैं, मस्जिद बनवाया था या फिर पहला आपका मकबरा बनवाया था बच्चों बताना, और क्या था उसका नाम। इसके साथ साथ आप वो जानते ही हैं सर, कुतुब मीनार का पहला फ्लोर बनवाया, दूसरा, तीसरा, चौथा इसके दामाद इल्तुतमिश ने बनवाया, और पांचवें को रिकंस्ट्रक्ट जो करवाया था वो था फिरोज शाह तुगलक, है ना। ये ध्यान रखिएगा बच्चों तीनों का नाम। एक और पॉइंट है इंपॉर्टेंट यार, चलो पहले इतना बताओ, जितना आप लोग बताए उतना बता दो। अगला आ जाओ। हम्म, कुरान की आयतों को अच्छे से गाने के लिए, बिल्कुल सही, ठीक है। अब अगले पॉइंट पर आइए, अगले क्वेश्चन को जानिए। Under the, under the reign of, under the reign of, okay, which sultan the large scale Khalsa land was developed. Large scale Khalsa land बच्चे किसके टाइम पीरियड पर डेवलप किया था? गियासुद्दीन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या फिरोज शाह तुगलक? बच्चे फर्स्ट स्पीड से बताएंगे जल्दी जल्दी से। यस यस डीजे बिल्कुल सही, अनुभूति गुड, हम्म, अनन्या ओके, अंजलि ठीक है, निशा, जयंती, स्वर्णिमा, अखिल ओके, बिन्नी बहुत बढ़िया, रूबिया सुल्ताना जी, अंशु जी ओके ठीक है, अनुकृति। आइए आंसर पर जाना जाए सर कि क्या होना चाहिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। ठीक है, तो बिल्कुल सही, जिन बच्चों का तान्या जी बिल्कुल गुड मॉर्निंग बच्चे, करेक्ट आंसर क्या है सर? अलाउद्दीन खिलजी। ध्यान रखिए अलाउद्दीन खिलजी ने देखा, अलाउद्दीन खिलजी ने देखा कि सर जो दिल्ली सल्तनत का पहला वाला था ना आपका कौन सा, गुलाम वंश, स्लेव वंश, स्लेव वंश वालों ने बहुत सारा इकता पिकता और बहुत सारा ग्रांट व्रांट दे रखा था। तो खिलजी वंश वालों ने क्या किया, खासकर अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया, जितने भी दान डोनेशन ये वो दिया था सबको अपने में मिला लिया और कहा सारे के सारे भूमि सरकार की है, खालसा भूमि है बच्चों। That's why आपका Alauddin Khilji is correct answer. अगला, who wrote Baramasa, Baramasa के राइटर कौन बच्चों बताएं?
जल्दी जल्दी से। और मेरे भाई लाइक शेयर, अरे तानिया जी गुड मॉर्निंग हो गया बच्चे, आंसर करिए, ठीक है। मनीषा जी कहे कि हमारे दो गलत हो गए, कोई बात नहीं मनीषा, रेस्ट को सही करो। कंपटीशन हंड्रेड परसेंट सही करने वालों का नहीं होता, क्योंकि वो पगलाए रहते हैं। कंपटीशन होता है मीडियम वालों का। मीडियम का कहने का मतलब है साठ से अस्सी के रेंज में रहो ना, काफी है, ठीक है। और मेंस में तो पचास से सत्तर के रेंज में रहो, काफी हो जाएगा। चलिए ओके, मालिक मोहम्मद जायसी, मालिक मोहम्मद जायसी, सभी बच्चों का आंसर बिल्कुल सही सर, बिल्कुल सही। So option C is the correct answer. Yes Rubia Sultana ji and all good. आप सबको ये क्वेश्चन कई बार करा दिया, मुझे भरोसा है कि ये सब याद हो गया होगा आप लोगों का ना। चलिए Harshita ji and all good, well done. अगले क्वेश्चन पर आइए sir. What was the main cause of victory of Babur in the battlefield of the Panipat? Panipat में जीत का इनका मुख्य क्या था? सुखचैन सिंह। अरे भैया हमें सिंचैन अभी देख रहा था यार, ये सुखचैन भी आ गए। चलो भाई सुखचैन बहुत बढ़िया यार, अ, बहुत अच्छा। चलिए, हुआ the, what was the main cause of victory of Babur in the battle of Panipat? बताएं बच्चों जल्दी जल्दी से। हम्म, और जितने भी भाई जुड़ रहे हैं यार लाइक शेयर जरूर करते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना भाई यदि नए नए हो तो। चलिए ओके, बिल्कुल इसकी मिलिट्री लीडरशिप बिल्कुल सही, सभी लोग जिनका भी आंसर आ रहा है सर मिलिट्री लीडरशिप, बिल्कुल बिल्कुल सर मिलिट्री लीडरशिप के कारण ही वो जीता था। इसके साथ साथ है ना तुलुगनुमा युद्ध पद्धति को भी आपको ध्यान रखना है पहले ये, है ना। या सनु साहब बिल्कुल सही। चौहत्तर लोग लाइव है बच्चों, लाइक शेयर के साथ आगे बढ़िएगा। साल्वेशन प्लेस ऑफ, है ना, salvation place of Mahavir ji, the originator of Jain religion is located at. आपको बताना है कि कहां पर है सर, माने, राजगीर, पावापुरी या फिर जलान फोर्ट। बताइए बच्चों क्या होना चाहिए करेक्ट आंसर आप सबका। अरे बहुत बढ़िया, कपूरथला से हैं हमारे सुखचैन जी, गुड भाई गुड। हम्म, बिल्कुल सही, गुड गुड, पावापुरी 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 भैया बिल्कुल सही है जिन बच्चों का है, good well done. So correct answer क्या है सर? करेक्ट आंसर है सर आपका Pawapuri is the correct answer, option number C बच्चे, ठीक है। ओके सर, ओ अमन जी बिल्कुल सही और सभी लोग गुड जिनका भी है भैया। अगला पर आओ, what was the main feature of fiscal system of Vijayanagar empire? Vijayanagar empire का बच्चे मेन फीचर क्या था सभी लोग बताएंगे। Cess, cess, land revenue, profit and profit from the port या फिर आपका करेंसी सिस्टम। बच्चों फास्ट फास्ट बताइएगा भाई।
सुमन कहे सर बहुत अच्छा लग रहा है, अच्छा तो बस करते रहो। और शाम को छह बजे वाले पर, शाम को छह बजे जो मॉक टेस्ट होता है बच्चे, उसमें तो history पॉलिटी ज्योग्राफी सभी चीज रहती है ना, उस पर भी सभी बच्चों को ज्वाइन करना है, है ना। चलिए अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। यस गुड़िया जी ठीक है, रूबिया जी ओके, अखिल, जयंती बिल्कुल सही बच्चे, तो करेक्ट आंसर यस। अच्छा कई लोग ऑप्शन ए लगा रहे हैं, जो लोग ऑप्शन ए लगा रहे हो एक नंबर गलत आंसर है बच्चे। करेक्ट आंसर क्या है? बिल्कुल सही सर, करेक्ट आंसर है इसका आपका लैंड रेवेन्यू। ध्यान रखिएगा land revenue is the correct answer, ठीक है, ओके। चलिए इसके साथ साथ ही बच्चों आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़कर आप सभी बच्चों को बताएं कि अगला क्या है सर। अगला आप सबके लिए है which battle were used in the coin टका, है ना, सासनी एंड जीतल। बताइएगा जल्दी जल्दी से बच्चों। रूही जी चलिए बताइए बच्चे फास्ट फास्ट। यस आशा जी बिल्कुल वो भी आएगा, 10-15 दिन के अंदर वो भी आना शुरू हो जाएगा, ठीक है, ओके। चलिए बढ़िए, स्वर्ण वर्षा एंड ऑल बिल्कुल सही sir, option A, option A, option A is the correct answer बच्चों, यस ठीक है। चलिए सर इसके बाद, इसके बाद आप सभी बच्चों को बता दें कि सर आपका एमपीपी, एमपीपीसीएस कह रहे यूपीपीसीएस का जो महापैक है बच्चे, जिसमें आपको संकल्प 4.0 मिशन यूपीपीसीएस और बच्चे इससे कम पर कभी अवेलेबल नहीं, अभी नहीं तो कभी नहीं बच्चे। किसने कहा था अभी नहीं तो कभी नहीं, कमेंट में जल्दी से जरा लिखो। और आपको बता दें कि सर ये जो आपका है ना 1999 नहीं बच्चे, ये आपको ध्यान रखना है कोड वाई टू सिक्सटी से ये आपको वन एट एट वन एट जीरो जीरो अठारह सौ के अराउंड ऐप के थ्रू आपको अवेलेबल हो जाता है, ठीक है। सो जरूर ज्वाइन करिए। और इसके साथ साथ ही बच्चों आप सभी को बता दें अगला पॉइंट कि सर यूपीएससी सिविल सर्विसेज का महापैक पर भी आप जुड़ सकते हैं सर, और इसके लिए भी आपको क्या यूज करना है सर, आप इसको ईएमआई के थ्रू भी जुड़ सकते हैं और कोड वाई टू सिक्सटी के साथ। और बाहुबली जीएस पे भी आप जुड़ सकते हैं भैया, एक्सट्रीम चीजें हैं बाहुबली जीएस वाला पार्ट। और इसके साथ यूपीएससी सिविल सर्विसेज का आपका एक मंथ में जो रिवीजन बैच है, इस पर भी बच्चों आप वही सेम वाई टू सिक्सटी कोड के साथ ज्वाइन कर सकते हैं। और सर देखिए सब्सक्राइब चैनल को कर डालिए, ठीक है। अनुज साहब कहे हमारा बाहुबली <laughs> अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है अनुज। देखिए यूपीपीसीएस के लिए बच्चे आपको यूपीएससी, यूपीपीसीएस, बीपीएससी के लिए भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए आप सभी को। और साथ साथ ध्यान रखिए ऐप को जरूर डाउनलोड करिए, इस पे काफी सारी चीज, करंट अफेयर, क्विजेस, बहुत सारी चीज आपको अवेलेबल होता है बच्चों। आज एक छोटे से क्वेश्चन के साथ आपको छोड़े जा रहे हैं सर। छोटा सा क्वेश्चन क्या है आज का क्वेश्चन है सर, बहुत सिंपल सा आपको बताना है। <clears throat> क्या बताएंगे, अ, जो कल्हन की बुक है, कल्हन की जो बुक है राज तरंगिनी, उसमें अशोका के बारे में जो बताया वो तो छोड़ो, उसके सिवाय मेन वो कल्हण की बुक जो है राजतरंगिनी, वो किसके लिए है ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है बच्चों। और साथ साथ शाम को छह बजे हम लोग मिलेंगे मॉक टेस्ट पर। चलिए take care all of you, bye bye. और महापैक जो है अभी नहीं तो कभी नहीं को ध्यान रखना। Take care all of you, you all are the rock star यार, बाय बाय।